एपिसोड फोर में बोबा फेट ने इन फटफट वालों की जितनी धुलाई की है ना, उतनी धुलाई तो पूरे सीजन में किसी की नहीं की, क्योंकि टस्कन रेडर्स को जो मारा था इन लोगों ने, इनका तो मिसाइल से पूरी गाड़ियां फोड़ दी। दोस्तों फाइनली आज बुक ऑफ बोबा फेट का एपिसोड फोर रिलीज हो चुका है, तो इस वीडियो में मैं इसका कंप्लीटली ब्रेकडाउन करूंगा, साथ ही साथ हम इसके स्पॉयलर्स के बारे में भी बात करेंगे। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को एंड तक जरूर से देखते रहिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। एपिसोड थ्री में हमने देखा था कि किस प्रकार से उन गुंडों ने, उन फटफटी वालों ने टस्कन रेडर्स को मार दिया था। इस बात से बोबा फेट बहुत ज़्यादा उदास हो गए थे और उन्होंने बदला लेने का तो सोच ही लिया था। उसके दूसरी तरफ पाइक्स के कुछ लोग भी टैटूइन में आ चुके थे, तो एक वार की सिचुएशन बनते हुए नजर आ गई थी। चलिए अब बात करते हैं एपिसोड फोर के बारे में। एपिसोड फोर की शुरुआत हो रही है बोबा फेट से, जहां पर वो वेंटिलेटर पर सोए हुए हैं और ये पास्ट की कहानी में जा चुके हैं। पास्ट की कहानी में बोबा फेट हमें रेगिस्तान पे नजर आ रहे हैं और उन लोगों से बदला लेने के लिए बोबा फेट अपनी शिप को खोज रहे हैं। और उनके शिप जो मौजूद है वो दोस्तों जहाँ पर जो बोबा फेट का प्रेजेंट घर है उस घर पर वहाँ का एक राजा है। लेकिन दोस्तों इनके शिप के आसपास कई सारे आदमी मौजूद है और इन सब लोगों से डर कर बोबा फेट वहाँ से बढ़ लेते हैं। हाँ दोस्तों, क्योंकि उनकी ताकत उतनी नहीं है अभी। और दोस्तों उसके बाद बोबा फेट वहाँ से बढ़ लेते हैं। फिर हमें रात की सीन देखने को मिलती है। इस जगह पर बोबा फेट को एक स्टार दिखाई देता है, एक सिग्नल दिखाई देता है बेसिकली। इस जगह पर जब ये सिग्नल को तरफ जाकर देखते हैं तो वहाँ एक इंसान होता है जिसे मार दिया जाता है, हालांकि कुछ जान उस पर बाकी होती है। ये और कोई नहीं, ये दोस्तों ये होती है फेनेक शैंड। हाँ दोस्तों, इस प्रकार से फेनेक शैंड की मुलाकात बोबा फेट से हो जाती है। मुझे ये देखकर बहुत ज़्यादा मजा आया। उसके बाद बोबा फेट फेनेक शैंड को बचाने की कोशिश करते हैं क्योंकि उसके अंदर थोड़ी बहुत जान अभी भी बाकी होती है। तो बोबा फेट उसे ले जाते हैं एक ऐसे इंसान के पास जो कि मशीनों का काम करता है, मैकेनिक। हाँ दोस्तों मैकेनिक, इनके पास ले जाते हैं। तो वो उसे सुधार तो देता है लेकिन कई कमाल की चीज़ें करता है। दोस्तों आप इस इंसान को देख सकते हैं जिसके सुनहरे कलर के बाल है, पता नहीं किस प्रकार से आगे के इंसान को देख पा रहा है क्योंकि आधी अंखी तो इसकी बालों से ही छुप चुकी है। आप देख सकते हैं कलर काफ़ी अच्छा किया है बालों को। उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि किस प्रकार बोबा फेट उन्हें पैसे देकर फेनेक शैंड की जान बचा लेते हैं। ये जो आदमी दिख रहा है हमें सुनहरे बालों वाला, ये डॉक्टर मैकेनिक, ये फेनेक शैंड के अंदर कुछ मशीनें लगा देता है जिसकी वजह से फेनेक शैंड वापस से बच जाती है। हाँ दोस्तों, फिर थोड़ी देर समय के बाद हमें फेनेक शैंड को हो, होश आता है और जब वो देखती है कि उसे बोबा फेट ने बचाया है तो उसे पूछती है कि आखिर उसने क्यों उसे बचाया। तो बोबा फेट कहता है कि मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। ऐसे में बोबा फेट के दोस्तों वो एक तरीके से एहसान कर देता है वो फेनेक शैंड पे। तो फेनेक शैंड भी उस एहसान को चुकाने के लिए पूरी तरीके से तैयार होती है। और अब दोनों जाते हैं दोस्तों उसी महल पर जहाँ पर बोबा फेट की शिप छुपी हुई है। हाँ दोस्तों, इस शिप को पाने के लिए अब दोनों तरफ से हमें मेहनत करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों फेनेक शैंड कितनी ज़्यादा कमाल की एक्शन सीन्स करती है, कितनी ज़्यादा ताकतवर है, हम अच्छी तरीके से जानते हैं। फेनेक शैंड की बंदूक भी बिल्कुल कमाल की है। उनकी बंदूक में एक डिवाइस होता है जो कि जिसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूँ। इस डिवाइस के अंदर एक ऐसी चीज़ें होती है, कैमरे फिटेड होते हैं जो कि पूरी तरीके से मैप बना सकता है। इस डिवाइस को वो इस महल के अंदर भेज देती है और इस डिवाइस के कारण ही दोस्तों इस, इन लोग इस महल पर घुस पाते हैं। इस डिवाइस के द्वारा फेनेक शैंड को सारी जानकारी मिल जाती है कि कितनी जगह पर कितने आदमी छुपे हुए हैं और उन्हें मारने के लिए अब ये प्लान बना लेती है क्योंकि सारी लोकेशन दोस्तों बिल्कुल मैप के जरिए हमें देखने को मिलती है। तो ये सीन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि ये डिवाइस इतना ज़्यादा काम का देखने को मिला है। फेनेक शैंड बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है दोस्तों, बहुत ज़्यादा।
उसके बाद हमें देखने को मिलता है फेनेक शैंड और बोबा फेट इस महल पर घुसने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, किसी तरीके से इसके अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि अपनी शिप जो वापस लानी है। उसके साथ में दोस्तों जो फेनेक शैंड है ये अंदर जाने का जो रास्ता ढूंढती है वो एक सीवर का होता है। और दोस्तों एक गटर के तरफ से हम उसे बोल सकते हैं। वहाँ पर कुछ सलाखें लगी होती है, उनके पास एक और एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि सलाखों को ही काट देता है, पूरा गला देता है। ऐसे में दोस्तों ये एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें हमें देखने को मिलती है। जब फाइनली जब फेनेक शैंड अंदर पहुंच जाती है महल के, तो एक रोबोट होता है जो कि बहुत ज़्यादा कराटेबाजी दिखा रहा होता है, उसका गला काट कर उसे शांत कर देती है। और उसके बाद बोबा फेट की जब बारी आती है एक छोटे रोबोट को मारने की, तो उसे बहुत ज़्यादा घुमाता है। हालांकि एंडिंग में बोबा फेट उसे पकड़ लेते हैं और उन्हें थोड़ा ताव दिखाते हैं किस प्रकार से फेनेक शैंड के सामने उन्होंने बोबा फेट ने पकड़ लिया। तो यहाँ पर कुछ कॉमेडी वाले सीन बन जाता है जो कि आपको देख के बहुत ज़्यादा मजा आएगा। और दोस्तों फाइनली बोबा फेट और फेनेक शैंड अपने शिप के पास पहुंच जाते हैं जिसके लिए वो इतनी सारी मेहनत कर रहे थे। हाँ दोस्तों फाइनली वो पहुंच जाते हैं और बोबा फेट की आंखों में वो चमक हमें देखने को मिलती है अपने शिप को लेकर, क्योंकि शिप का और बोबा फेट का एक अलग नाता हमें देखने को मिला है, क्योंकि बचपन के कुछ सीन्स हमें देखने को मिली इसमें शिप के साथ में बोबा फेट का एक रिलेशन देखने को मिला है। उसके बाद उन इन गुंडों को पता चल जाता है कि फेनेक शैंड और बोबा फेट इस महल पर आ चुके हैं, तो वो लोग इनके साथ मारापीटी शुरू कर देते हैं। और ये पूरा क्रेडिट जाता है फेनेक शैंड को जो कि शिप को निकालने पे पूरी तरीके से मेहनत करती है, और बोबा फेट पूरा कंट्रोल ले लेते हैं और शिप को बाहर निकाल लेते हैं। और इसमें जो पूरी मदद जाती है दोस्तों वो फेनेक शैंड के तरफ से जाती है कि किस प्रकार से वो अपने गन से सारे क्रिमिनल को मार देती है। और यहाँ पर जो आपको एक्शन सीन देखने को मिलेंगे ना वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल की देखने को मिलेंगी। मैं काफ़ी अच्छा तरीके से फैन बन चुका फेनेक शैंड का। अगर आप दोस्तों इस सीरीज का नाम भले ही बोबा फेट है, लेकिन जिस प्रकार की एक्शन सीन्स हमें फेनेक शैंड की तरफ से देखने को मिली है बहुत ज़बरदस्त। उसके बाद ये शिप लेके यहाँ से उड़ जाते हैं। वैसे इनका शिप भी नेक्स्ट लेवल का है, वैसे हम इसे पहले पास्ट की चीज़ों में देख चुके हैं। उसके बाद जो बोबा फेट है इस शिप को लेकर जाते हैं उन गुंडों के पास, उन फटफटी वालों के पास जिन्होंने टस्कन रेडर्स को मारा था। और इनको तो इस तरीके से मारते हैं ना दोस्तों, आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा। पूरी मिसाइलों की बरसात इनकी गाड़ियों पे कर देते हैं। इन्हें तो समझ में भी नहीं आता कि मिसाइल कौन छोड़ रहा है, क्योंकि उनके लुक लुक ही देखने को नहीं मिला। हाँ दोस्तों पूरी तरीके से बदला ले लिया जाता है टस्कन रेडर्स का। मुझे ये सीन्स बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा और मेरा फेवरेट फेवरेट सीन्स बन चुका है ये एपिसोड फोर का। उसके बाद बोबा फेट और फेनेक शैंड वहाँ से चल देते हैं और बोबा फेट को याद आता है कि मेरा सूट है जो वो और भी ज़्यादा काम मुझे करा सकता है, तो इसलिए वो उस जगह पर जाते हैं जहाँ पर वो उन्हें फेंका गया था, जो कि एक असैसिन्स है, इन्हें एक स्टार्टिंग के एपिसोड में ही फेंका गया था। इस जगह को हम पहले भी देख चुके हैं। इस जगह पर वो अपने सूट को खोजने की कोशिश करते हैं लेकिन उन्हें मिल नहीं पाता है। और जब वो शिप अंदर डालने की कोशिश करते हैं तो ऐसे में उनका जो शिप है वो फंस जाता है और फेनेक शैंड और बोबा फेट बुरी तरीके से फंस जाते हैं। वो जानवर जो इसके अंदर हमें देखने को मिला है वो शिप को ही निगलने की कोशिश करता है। फिर जो फिर से इसका क्रेडिट जाता है फेनेक शैंड को, फेनेक शैंड फिर से बचा लेती है बोबा फेट और खुद को भी। इस प्रकार से इस जानवर का एंड हमें देखने को मिल जाता है। तो बोबा फेट उस टनल के अंदर वापस से जाकर देखता है कि क्या मेरा सूट सचमुच अंदर मौजूद है, हालांकि सूट उसे नहीं मिलता है। और फिर बोबा फेट बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं वहाँ से निकल कर।
बोबा फेट फेनेक सैंड से कहते हैं कि अब मैं राजा बनूंगा और ऐसी ज़िंदगी में अब कुछ रखा हुआ नहीं है। और बोबा फेट का जो सूट है वो हमें महल पर ही देखने को मिलता है। बोबा फेट उस महल पर जाते हैं और वहाँ के मेयर को मार देते हैं और इस प्रकार से अब टैटूइन के नए डॉन बन जाते हैं। टैटूइन के नए डॉन बनने पर उनको कई सारी चीज़ों का सामना करना पड़ा और ये सब हुआ है फेनेक सैंड की वजह से। तो इसलिए मैं आपको कह रहा था कि फेनेक सैंड कितनी ज़्यादा पावरफुल है वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। फाइनली अब ये डॉन बन चुके हैं तो अब हमें कहानी देखने को मिलती है प्रेजेंट की। अब ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड कहानी हमें आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। प्रेजेंट की कहानी में जब बोबा फेट अपने वेंटिलेटर से उठते हैं, उनका सबसे पहला सवाल होता है मेयर के बारे में कुछ पता चला, कुछ पता चला दोस्तों, यही हाँ यही सवाल होता है इनका। फिर हमें सीन देखने को मिलता है एक पार्टी क्लब का, जहाँ पर क्रेसेंटन बैठा हुआ है। क्रेसेंटन कौन? तो यानी कि दोस्तों वुकी, ये काला बंदर, काला बंदर एक अच्छा शब्द है, काला बंदर बैठा हुआ है जो कि बहुत ज़्यादा गुस्से में है। ये इसलिए गुस्से में क्योंकि ये इतना ज़्यादा पावरफुल है लेकिन कोई लोग इसे भाव ही नहीं दे रहे। क्लब में ऐसा बैठा हुआ है जैसे कि ये बैठा है या नहीं। तो दोस्तों कुछ लोग बहुत ज़्यादा मस्ती कर रहे होते हैं तो वुकी को उनके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अपने जो नुकीले हाथों पे लगे हुए इन पंजों को सीधा वापरना शुरू कर देता है, इन लोगों की जम के धुलाई करता है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, बहुत अच्छी सीन्स हमें एक्शन सीन देखने को मिली। वहाँ की कुछ हेड है वो उन्हें रोकने की कोशिश करती है लेकिन वो मानता ही नहीं है। फिर वुकी वहाँ से बाहर निकल जाता है और बोबा फेट वहाँ पर मौजूद होते हैं। तो बोबा फेट उसे अपने के लिए काम करने का ऑफर देते हैं और वुकी की इतनी कमाल की स्माइल देखकर आप समझ चुके होंगे कि अब वुकी भी बोबा फेट के लिए काम करने वाला है। मतलब बोबा फेट अब धीरे धीरे और भी ज़्यादा स्ट्रांग होते जा रहे हैं। फिर एक मीटिंग देखने को मिलती है बोबा फेट के घर पर इन मंत्रियों की, जो कि दोस्तों ये सारे मंत्री टैटूइन के ही है। और बोबा फेट उन्हें कह रहा है कि जो पाइक्स है उन्होंने अपनी एंट्री ले ली है टैटूइन पे, तो क्या तुम मेरे साथ उन पाइक्स को मारने पर मेरी मदद करोगे? तो वहाँ के मंत्री ये इनकार कर देते कि हम भला क्यों अपने आदमियों को वेस्ट करें तुम्हारे लिए। तो उसके बाद दोस्तों बोबा फेट का जो जानवर है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। हाँ दोस्तों, क्योंकि उन लोग धमकी दे रहे थे बोबा फेट को कि हम तुम्हें मारकर ही क्यों ना तुम्हारी जगह ले ले, तो ऐसे में उनका जानवर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। फिर उनका जानवर इन सारे लोगों को डरा देता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ ये लोग सारे चले जाते हैं और बोबा फेट उनसे कह देता है कि अगर तुम मेरे साथ हाथ नहीं मिला तो तुम पाइक्स के साथ भी हाथ नहीं मिलाना, और इस बात पर सारे लोग राजी हो जाते हैं। और दोस्तों अब पूरा सीन बन चुका है एक वार का, पाइक्स और बोबा फेट के बीच में। बोबा फेट के टैटूइन में बहुत कमाल की वार वाली सीन्स हवा में देखने को मिलने वाली, जो कि एपिसोड फाइव में देखने को मिलेंगी। दोस्तों यही था मेरा ब्रेकडाउन इस एपिसोड फोर को लेकर। अगर आपको कुछ भी कमी लगी होंगी तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा हो सके तो। चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you दोस्तों, thanks for watching.